हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों आज हम B.Ed द्वितीय वर्ष इतिहास शिक्षण के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 53। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ने से पहले हम आपको इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि आपका फर्स्ट पेपर शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ और फोर्थ पेपर जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा का यूपीएच पूरा कंप्लीट हो गया। साथ ही इतिहास शिक्षण और भूगोल शिक्षण का भी यूपीएच कंप्लीट होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो भी सहपाठी होंगे भूगोल शिक्षण के, उनको ये सारे लिंक आप शेयर कर दीजिएगा। इन सारे लिंक को हम डिस्क्रिप्शन में देंगे और साथ ही टेलीग्राम चैनल पर BEdClasses के नाम से ये सारे लिंक अवेलेबल हैं, तो आपको जहाँ भी सुविधा होगी आप वहाँ से अपनी स्टडी करिएगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं, इसमें क्वेश्चन है, इतिहास शिक्षण में मूल्यांकन के उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। ये आपके 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इतिहास शिक्षण में मूल्यांकन के क्या उद्देश्य होते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके पहले हमने देखा था ना इतिहास शिक्षण में मूल्यांकन की आवश्यकता, तो मूल्यांकन के विषय में हमने बहुत सारे डिस्कस कर लिया था, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम एक बार देख लेते हैं कि मूल्यांकन के जो उद्देश्य हैं उसके विषय में। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पॉइंट वाइज दिया है, लेकिन आप जब भी लिखिएगा तो आप डिटेल करने के लिए हेडिंग का प्रयोग करिएगा। यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट है आपका मूल्यांकन इतिहास शिक्षण की पद्धतियों में सुधार करता है। तो दोस्तों आपका ये हेडिंग रहेगा इतिहास शिक्षण की पद्धतियों में सुधार। तो इससे क्या होगा, आपका जो कॉपी होगा थोड़ा अट्रैक्टिव हो जाएगा और थोड़ा डिफरेंट भी हो जाएगा यूपीएस से। दोस्तों देखिए आपका जो नंबर इंक्रीज कराता है वो केवल यहाँ पर यूपीएस तो सारे छात्र पढ़ेंगे क्योंकि सबके पास समय कम है और अचानक डेट शीट आने की वजह से लोग उतने अच्छे ढंग से तैयार तो नहीं होंगे, तो इसलिए सबको एक ही बुक से पढ़ना, तो आपको थोड़ा डिफरेंट करने के लिए, कुछ अलग करने के लिए आपको यहाँ पर आप इस तरह से करिएगा, इतिहास शिक्षण में पद्धतियों में सुधार करता है, एक तरह से इतिहास शिक्षण की पद्धतियों में सुधार करता है मूल्यांकन। तो इसके बारे में आप डिटेल कर दीजिएगा कि जो इतिहास शिक्षण मूल्यांकन के माध्यम से इसकी जो पद्धतियां हैं उसमें सुधार होता है, क्योंकि जब एक इतिहास शिक्षक अपने छात्रों को शिक्षण के माध्यम से अधिगम कराता है तो अधिगम कराने के बाद वो अपने छात्रों का मूल्यांकन करता है, उसके बाद ही उसे ये पता चलता है कि उसने जो भी प्रविधि का प्रयोग किया, जो भी शिक्षण युक्ति का प्रयोग किया, उसमें कहाँ-कहाँ कमियां थी जिसके माध्यम से शिक्षक सही ढंग से अधिगम नहीं कर पाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कंफ्यूजन यही आता है कि इतिहास शिक्षण के माध्यम से जो भी शिक्षण पद्धतियाँ उसमें सुधार किया जाता है, क्योंकि शिक्षक ने जो भी अधिगम कराया है वो कहीं ना कहीं उसमें कमियां थी, तो एक तरह से उन कमियों को दूर करने के लिए वो अलग-अलग पद्धतियों का प्रयोग करेगा। तो दोस्तों ये आपका पहला पॉइंट हो जाएगा। दूसरा हम देख लें, दूसरा है यहाँ पर मूल्यांकन संपूर्ण विद्यालय व्यवस्था की जांच करता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए संपूर्ण विद्यालय व्यवस्था की जांच, तो ये आपका पॉइंट बन जाएगा। तो इसमें आप डिटेल कर दीजिएगा कि जो मूल्यांकन होता है, मूल्यांकन के आधार पर ही इस निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है कि जो भी विद्यालय की व्यवस्था है, जो भी वहाँ की शैक्षिक व्यवस्था, एक तरह से शैक्षिक प्रणाली है, उस मूल्यांकन के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है कि जो भी वहाँ के शैक्षिक पद्धतियाँ हैं, वहाँ पर जिस तरह के शिक्षक शिक्षण कार्य कर रहे हैं, उसके माध्यम से जो भी छात्रों का अधिगम हो रहा है वो बेहतर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर मूल्यांकन के आधार पर अगर शिक्षण कार्य सही है तो मूल्यांकन में जो स्थिति होगी वो बेहतर होगी, लेकिन अगर शिक्षण कार्य विद्यालय की जो व्यवस्था वो सही नहीं है तो कहीं ना कहीं जो परिणाम होगा वो अच्छा नहीं आएगा, यानी कि मूल्यांकन के आधार पर जो परिणाम होगा वो अच्छा नहीं आएगा। तो एक तरह से विद्यालय की संपूर्ण व्यवस्था की जांच करता है मूल्यांकन। अब हम देखें नंबर तीसरा पॉइंट है, मूल्यांकन परीक्षण प्रणाली में सुधार करता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें जो भी परीक्षण प्रणाली होती है उसमें मूल्यांकन सुधार करता है, क्योंकि दोस्तों मूल्यांकन के आधार पर ही पता चलता है कि जो भी परीक्षण प्रणाली थी उसमें क्या-क्या कमियां थी, उसके आधार पर ही जो भी प्रणाली अभी तक यूज की जा रही थी उसमें किस तरह से इम्प्रूवमेंट लाया जाए जिससे छात्र और बेहतर तरीके से कर पाएँ। तो एक तरह से मूल्यांकन के आधार पर ही वहाँ एक तरह से विद्यालय व्यवस्थापक हैं वो ये निर्णय कर पाते हैं कि जो भी परीक्षा प्रणाली थी, या फिर अगर छोटे लेवल पर हम बात करें तो जो भी शिक्षक अपने टेस्ट के माध्यम से जो भी कार्य करता है तो वहाँ पर मूल्यांकन के आधार पर शिक्षक को भी ये पता चल जाता है कि उसने जो भी टेस्ट के तरीके अपनाए वो छात्रों के लिए बेहतर थे कि नहीं, कम समय में वो किस तरह से अपने छात्रों का मूल्यांकन करे, उसके लिए वो अलग-अलग प्रविधियों का प्रयोग करता है। अब हम देखें दोस्तों यहाँ पर नंबर फोर पॉइंट, मूल्यांकन इतिहास शिक्षण में वैयक्तिक शिक्षा पर बल देता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें इतिहास शिक्षण में वैयक्तिक शिक्षा पर बल, ये आपका पॉइंट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको डिटेल करना होगा कि चूंकि जो इतिहास शिक्षक होता है वो अपने छात्रों की वैयक्तिक भिन्नता होती है, एक तरह से उसके कक्षा में पिछड़े बालक भी हैं, सामान्य बालक भी हैं और प्रतिभाशाली बालक भी हैं। तो एक तरह से मूल्यांकन के आधार पर ही शिक्षक इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि जो उसके कक्षा का स्तर है वो किस तरह का है, कितने छात्र उसमें प्रतिभाशाली हैं, कितने सामान्य, कितने पिछड़े हैं, उसी के आधार पर ही वो अपने पाठ्य योजना का निर्माण करता है और उसमें उनकी रुचि, आवश्यकता, क्षमता, योग्यता सबका ध्यान रखता है। तो ये मूल्यांकन ही शिक्षक को शिक्षण कार्य करने में सहायता प्रदान करता है।
दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें नंबर फाइव पॉइंट की, मूल्यांकन पाठ्यक्रम सुधार के अवसर प्रदान करता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें पाठ्यक्रम सुधार के अवसर प्रदान करना, ये आपका पॉइंट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप डिटेल करेंगे कि जो मूल्यांकन होता है, मूल्यांकन के आधार पर ही ये पता चलता है कि जो भी पाठ्यक्रम है वो छात्रों के अधिगम के लिए कितना बेहतर है कितना नहीं, उसी के आधार पर ही पाठ्यक्रम में सुधार भी किए जाते हैं। क्योंकि दोस्तों देखते हैं जो नए नए नवाचार के माध्यम से जो योजनाएं बनाई जाती हैं उसमें पाठ्य योजनाओं को बनाने से पहले जो भी पाठ्यक्रम होता है, एक तरह से शिक्षक के किसी भी विद्यालय में अगर हम बात करें परिषदीय विद्यालयों की, तो एक तरह से यहाँ पर तो बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं ये डिसीजन लेने के लिए कौन से पाठ्यक्रम रखे जाएं छात्रों के लिए कौन से नहीं। लेकिन अगर हम बात करें आपके जो भी कॉन्वेंट स्कूल होते हैं या फिर ऐसे पब्लिक स्कूल होते हैं, वहाँ पर भी छात्रों के पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर ही वहाँ पे पब्लिक के की जाती हैं। तो एक तरह से कहीं ना कहीं जो छात्रों का स्तर है उसको ध्यान में रखकर पाठ्यक्रम को रखा जाता है। और दोस्तों ये बालकों का जो स्तर है वो कैसे निर्धारित होता है, मूल्यांकन के आधार पर निर्धारित होता है। अब यहाँ पर हम देखें दोस्तों नंबर सिक्स पॉइंट, शिक्षण पद्धतियों की सफलता का पता लगाता है। तो दोस्तों यहाँ पर शिक्षण पद्धतियों की सफलता का पता लगाता है। दोस्तों इसके पहले हम लोग देख ही चुके हैं कि मूल्यांकन की आवश्यकता किस तरह से है, इसके पहले वाला जो लेक्चर था। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्स पॉइंट क्या कह रहा है कि जो भी शिक्षक अपने शिक्षण कार्य में शिक्षण प्रविधियों, शिक्षण कौशल का प्रयोग करता है तो उसके आधार पर जो अधिगम होता है उस अधिगम का जब शिक्षक अपने छात्रों का मूल्यांकन करता है तो उस मूल्यांकन के आधार पर वो इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि जो भी उसने शिक्षण प्रविधि का यूज किया, जो भी उसने शिक्षण पद्धति का यूज किया, वो कहाँ तक सार्थक थी। तो एक तरह से जो भी अगर वो छात्रों के अधिगम में सार्थक नहीं है तो अलग-अलग पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। मूल्यांकन के बाद जो परिणाम आता है छात्रों का, अगर वो सही है तो एक तरह से वो शिक्षण पद्धति छात्रों के लिए अनुकूल है, छात्रों के लिए बेहतर है, तो वो शिक्षण पद्धति की सफलता का पता लगाने के लिए भी मूल्यांकन आवश्यक है। यहाँ पर हम देखें नंबर सेवन पॉइंट, मूल्यांकन निदानात्मक तथा उपचारात्मक शिक्षण पर बल देता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें मूल्यांकन के आधार पर ही शिक्षक इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि जिसने जो भी अपने छात्रों को अधिगम कराया उसमें कहाँ कहाँ त्रुटियाँ हैं, कहाँ कहाँ कमियाँ हैं, छात्रों को क्या परेशानियाँ आ रही हैं, क्या कठिनाइयाँ आ रही हैं। तो एक तरह से उसी के आधार पर शिक्षक अपने छात्रों के लिए निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण का प्रयोग करता है। अब हम देखें नंबर एट पॉइंट पे, दोस्तों, यहाँ पर एट पॉइंट है, मूल्यांकन प्रविधि द्वारा छात्रों के इतिहास विषय से संबंधित कठिनाइयों का पता लगाया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें, जो छात्र इतिहास विषय में कहीं ना कहीं कमज़ोर हैं, कहीं ना कहीं उन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है या फिर परेशानियाँ आ रही हैं, तो एक शिक्षक मूल्यांकन के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुँचता है कि छात्रों को जहाँ भी कठिनाइयाँ आ रही हैं, जहाँ भी उन्हें परेशानियाँ आ रही हैं, उसको किस तरह से दूर करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो पॉइंट बनेगा, यहाँ पे इसके सेवन पॉइंट में था निदानात्मक तथा उपचारात्मक शिक्षण पर बल। इसके बाद प्रविधि द्वारा छात्रों के इतिहास विषय से संबंधित कठिनाइयों का पता लगाना, ये आपका पॉइंट हो जाएगा। अब इसके बाद है नाइन पॉइंट, मूल्यांकन इतिहास शिक्षण में इकाई तथा इकाई व्यवस्था की क्षमता तथा सफलता का पता लगाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, मूल्यांकन के आधार पर ही शिक्षक इस निष्कर्ष पर पहुँचता है कि किस तरह की व्यवस्था लागू करें जिससे कि छात्रों का सही ढंग से अधिगम हो। यहाँ पर टेन पॉइंट पर हम देखें, मूल्यांकन इतिहास शिक्षक की शिक्षण की सफलता को मापता है। तो दोस्तों यहाँ पर लास्ट पॉइंट अगर हम देखें तो एक शिक्षक के अपने छात्रों का मूल्यांकन इसलिए भी करता है क्योंकि उसे ये जानना होता है कि उसने जो भी शिक्षण कार्य किया वो छात्रों ने कित, कितने बेहतर ढंग से अधिगम किया। तो एक तरह से यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इतिहास शिक्षक अपने शिक्षण की सफलता के लिए भी मूल्यांकन करता है कि उसने जो भी शिक्षण कार्य किया वो किस हद तक सफल रहा, उसमें उसके छात्रों ने कितने अच्छे ढंग से अधिगम किया। और दोस्तों यहाँ पर इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो इतिहास शिक्षण में मूल्यांकन का जो उद्देश्य है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि मूल्यांकन के आधार पर ही एक शिक्षक इस निष्कर्ष पर पहुँचता है कि उसने जो भी शिक्षण विधियाँ प्रयोग की शिक्षण में, जो भी प्रविधियाँ, जो भी शिक्षण कौशल, जो भी युक्तियाँ, जो भी तर्क, जो भी शिक्षण सामग्री प्रयोग की, वो किस हद तक उनके छात्रों के लिए सही थी, किस हद तक उन्होंने अधिगम किया और जो शिक्षक है उसके शिक्षण उद्देश्य किस हद तक पूरे हुए और साथ ही शिक्षक अपने शिक्षण कार्य में कितना सफल हुआ। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि ये सारे डिस्कशन आपको समझ में आए होंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है और साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों इसी तरह से अपनी पढ़ाई जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।